गाजियाबाद में कैंडल मार्श निकालकर मतक के परिजन वा ग्रामवासियों ने पुलिस के खलाफ आकरूश रताया है मंडिके वापारी भाजपनीता खारी की हत्या के ब्रोध में चौथे दिन भी मार्केट बंद रहे शेत्रिय सांसा देवम विदेश राजमंत रिवी के सिंग परिवार को संत्वनान दीने पहुंचे जहां उन्होंने आला दिकारियों से बाच्छीत कर घटना का जल्द खुलासा करने का आश्वासन दिया है चिरोडी में रतक परिवार और ग्रामिनों ने बुधवार शाम संके तक कैंडल मर्च निकाला परिचनों का यह भी कहना है कि अधी पुलिस इस मामले का जल्दी खुलासा नहीं करती है तो भगत के बड़े भाई निरंजुन खारी डियम आफिस के सामने आत्मधाह करने के लिए भी तयार है अब देखना यह होगा कि पुलिस प्रशासन कितनी जल्द हत्यारों को सलाखों के पीछे पहुचाएगा यह तो आने वाला ही वक्त बताएगा जबकि पुलिस सुराख तक नहीं लगा पाई है श्रेतर अधिकारे दुर्गेश कुमार सिंग का कहना है कि हत्यारों की तलाश जारी है उस व्यापारी को इतनी जगन हत्या करी गई है उसको इतने बुरी मेरा ना गोली 30 mm की गोली मारी गई है और अभी तक मेरे भाई के बारे कुछ भी परशासन की तरफ से और सरकार की तरफ से कोई भी अभी तक हमें कोई जवाब नहीं मिला किन लोगों ने मारा है किन उसकी जगन हत्या की गई है वो आप लोगों को भी पता है किस तरी नर्मम हत्या की गई है कि सब्दों की व्याख्यान भी नहीं कर सकते हम उसको इतनी जगन हत्या करी गई है पुलिस परसासन के हाथ खाली है तो हम इस पुलिस से क्या उमीद करें पुलिस कुछ कारवाई कर रहे हैं तीन दिन में इन लोगों ने एक क्लू भी हासिन नहीं किया है आज हम जो ये गैंडल माच निकाल रहे हैं बिल्कुल मोन अवस्ता में निकाल रहे हैं ये के वर एक आगाज है पापा को जिसने भी मारा इस कातिल को फांसी होनी चाहिए अभी तो तीन दिन हुए अभी कुछ भी नहीं पता चला फांसी हो फांसी जिसने भी मारा है पापा को जिसने भी मेरे पापा को मारा है उसको फांसी होनी चाहिए बिल्कुल भी नहीं बचना चाहिए वह से मुझे मेरे पापा का नियाय चाहिए अभी नहीं कदी कुछ भी तीन दिन होगा